सोचने में कहाँ मिलते हैं तमन्नाओं के शहर, चलने की जिद भी ज़रूरी है मंजिलों के लिए। नमस्कार साथियों, शुभकामनाएँ सभी को। आज आपकी तमन्नाओं को पूरा करने के लिए मैं एक मंत्र देने वाला हूँ, LAW OF ATTRACTION की एक ऐसी TECHNIQUE बताने वाला हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी कोई भी तमन्ना पूरी कर सकते हैं। इस TECHNIQUE का नाम है 555 या डबल फाइव इंटू फाइव। बहुत सी जिज्ञासाएँ इस TECHNIQUE के बारे में आती हैं, तो आज इस TECHNIQUE से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएँगे। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोगों ने इस TECHNIQUE के बारे में सुना हो, पढ़ा हो या जानते हो, लेकिन आज मैं बहुत ही सरल शब्दों में इस TECHNIQUE के विज्ञान के बारे में, इसके लॉजिक के बारे में पहले आपको बताऊँगा और उसके बाद बताऊँगा कि क्या है ये तकनीक, कैसे इसका इस्तेमाल करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये भी बताऊँगा। क्योंकि अक्सर हम कोई ना कोई चूक, कोई ना कोई गलती कर बैठते हैं इसे करने में। सब कुछ बताऊँगा, लेकिन बस एक बार उससे पहले जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, लाइक बटन को दबा दीजिए। कमाल की जानकारियों भरी motivational वीडियोस लगातार आपको यहाँ मिलती रहेंगी। मैं आपके SUKH-DUKH का साथी HO'OPONOPONO HEALER और लाइफ कोच सरस कमल, और यह है SAMBHAV HO'OPONOPONO हीलिंग चैनल, आपके जीवन में सुख, शांति, प्रेम, अच्छे स्वास्थ्य और समृद्धि का प्रयास। हमारी ओर से लोगों के जीवन में मूल्य संवर्धन की, वैल्यू एडिशन की छोटी सी कोशिश। और आइए अब बात करें 55 इंटू फाइव TECHNIQUE के काम करने के कारण या उसके विज्ञान की। किसी भी बात का विज्ञान या साइंस समझना इसलिए ज़रूरी है, उसका लॉजिक समझना इसलिए ज़रूरी है ताकि आप उस काम को पूरे मन के साथ कर सकें। आपको उस काम को करते हुए उस काम पर भरोसा हो। आप उसे किसी से सुन सुनाकर जैसे टोना टोटका करते हैं उस तरीके से ना करें। किसी भी काम में पूरी तरह से मन लगे, पूरी तरह से मन यकीन करे, तभी उस काम को करना चाहिए। आपको एक दोहा सुनाता हूं। करत करत अभ्यास ते जड़ मत होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। सुना है आपने ये दोहा? जरूर सुना होगा। और इसका बहुत सरल सा अर्थ है कि लगातार अभ्यास से कम बुद्धि वाला व्यक्ति भी समझदार हो जाता है। जैसे लगातार रस्सी के चलने से कुएँ के पत्थर पर रस्सी से निशान पड़ जाते हैं। यानी अगर किसी काम को लगातार करने की कोशिश की जाए तो उस काम के होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। और इस TECHNIQUE के पीछे मुख्यतः यही साइंस है, यही लॉजिक है। किसी भी काम को लगातार दोहराएँगे तो वो आपके मन में बैठ जाती है, आपका यकीन आपकी मान्यता बन जाती है। तो ट्रिपल फाइव में हम अपने उस यकीन को पुख्ता करने का काम करेंगे। क्लियर हुआ ट्रिपल फाइव का लॉजिक? यानी किसी चीज को जब बार-बार दोहराया जाता है तो वो हमारा यकीन बन जाता है। यकीन बनाना या अपनी AFFIRMATION पर भरोसा होना बहुत ज़रूरी है। आपको अपनी AFFIRMATION पर भरोसा होगा तभी तो आपकी AFFIRMATION पूरी होगी।
कितने लोगों के साथ होता है ये कि वे कुछ करना चाहते हैं, कोई AFFIRMATION करते हैं, पर अपने मन के संदेह के कारण वो उसे पूरा नहीं कर पाते हैं। उदाहरण के लिए आप बहुत बार सोचते हैं कि आपको जल्दी उठना है और आप AFFIRMATION करते हैं इसके लिए, लेकिन साथ ही आपके मन में अपने पुराने तजुर्बे होते हैं, अपने पुराने एक्सपीरियंसेस होते हैं कि पहले तो मैं उठ नहीं सका, क्या अब उठ पाऊंगा, कर पाऊंगा मैं, और बस यही खेल खत्म हो जाता है। आपके मन के शक आपके एफर्मेशंस को पूरा नहीं होने देते और वहीं आप उसी बात को बार-बार दोहराते हो, उससे ठीक उलट कर कि हाँ मैं कर सकता हूं, तो आप उस काम को कर पाते हो। और ये TECHNIQUE आपके लाइफ के किसी भी एरिया के लिए काम करती है, या आपकी सेहत के लिए काम करेगी। मान लीजिए कि आप एक्सरसाइज करना चाहते हैं, हर दिन एक्सरसाइज करना चाहते हैं, बट अगेन सेल्फ डाउट की वजह से आप नहीं कर पाते। तो अब हमें यहां सेल्फ डाउट को सेल्फ बिलीफ में बदलना है। तो ट्रिपल फाइव में हम अपने सेल्फ डाउट को सेल्फ बिलीफ में बदलते हैं। क्लियर? इस TECHNIQUE का यही विज्ञान है। वो कहते हैं ना कि बार-बार दोहराने से, सौ बार दोहराने से झूठ भी सच हो जाता है और सच भी झूठ हो जाता है। यहां एक उदाहरण लेते हैं। मान लो कि आपने बचपन में एक बात सोची, आपके मन में ये बात बैठ गई कि आप तैर नहीं सकते, आपको तैरना नहीं आता और आप तैर नहीं सकते, तैरना सीख भी नहीं सकते। और ये बात बार-बार आपके मन के अंदर आती है। जब भी आप पानी देखते हो, कोई स्विमिंग पूल देखते हो, आपके मन में आता है कि आप तैर नहीं सकते, तैरना बहुत मुश्किल काम है। तो बताइए, क्या आप ऐसी स्थिति में तैरना सीख सकेंगे? नहीं। और क्या कहीं ये लिखा है कि ये आदमी तैर सकता है, वो आदमी नहीं तैर सकता? बस फर्क इतना है कि इसने सोच लिया है, इसने यकीन कर लिया है, इसे अपने आप पे भरोसा है कि ये तैर सकता है, और इसने सोच लिया है कि ये नहीं तैर सकता, इसे तैरना नहीं आता, ये नहीं सीख सकता। क्योंकि जब इसने ये सोचा कि ये तैर सकता है तो इसने कोशिश की और कोशिश की तो कामयाब हुआ। और दूसरे के मन में अपने आप पर डाउट था कि वो इसे नहीं कर पाएगा, और जब मन में डाउट था तो उसने वो कोशिश ही नहीं कर सका ढंग से। तो अब हमें ये जो डाउट है, इस डाउट को निकालना है और इसकी जगह क्या डेवलप करना है? बिलीफ, यकीन। और वो कैसे होगा? बस यही दोहराकर कि मैं बहुत बढ़िया तैरता हूं, thank you universe, मुझे इतना बढ़िया तैरना सिखाया। अब यही बात जब आप बार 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 दोहराते रहेंगे तो ये आपके सबकॉन्शियस माइंड तक चली जाएगी और आपको यकीन हो जाएगा कि हाँ, आप बढ़िया तैर सकते हैं, आप तैरना जानते हैं, और आप कोशिश करेंगे, एक बार नहीं बार बार कोशिश करेंगे। तो दोहराना और यकीन करना, यही पहला मंत्र है, पहला लॉजिक है इस ट्रिपल फाइव TECHNIQUE के लिए। फिर बता रहा हूं कि किसी भी बात को बार-बार दोहराते रहने से वो धीरे-धीरे हमारे अवचेतन मस्तिष्क में बैठ जाती है और फिर हमारा अवचेतन मस्तिष्क हमें निर्देश देकर, हमारे अंदर से ऐसी प्रेरणा देकर कि हम उस काम को पूरा करने के लिए कोशिश करें। जो भी ज़रूरत उस काम को करने के लिए है, उस विश को पूरा करने के लिए है, हम वो काम करने लगते हैं और वो हमारे काम पूरे हो जाते हैं। अब चूंकि इसका विज्ञान दोहराने से संबंधित है तो एक बहुत ही स्वाभाविक सा सवाल दिमाग में आता है कि क्या इसको हम 55 बार की जगह 100 बार, 200 बार या और ज़्यादा दोहरा सकते हैं या कम कर सकते हैं कि भाई 20 बार दोहरा दिया या 30 बार दोहरा दिया। तो इसका जवाब है जी हाँ, कर सकते हैं, क्योंकि आप विज्ञान को समझिए। विज्ञान क्या है? विज्ञान है कि बस दोहराना है, अपने सबकॉन्शियस माइंड तक अपनी बात को पहुंचाना है। जितना अधिक आप अपनी AFFIRMATION को रिपीट करेंगे उतना अधिक उसके पूरे होने की संभावनाएं बढ़ेंगी। तो फिर ऐसे में सवाल आता है कि 55 बार ही क्यों? वो भी बताता हूं। यहां एक और एनर्जी काम कर रही है, वो इस TECHNIQUE की फोर्स है, इसकी ताकत है, वो है नंबर 5 की फ्रीक्वेंसी। जब हम इस नंबर की पावर के साथ कोई चीज़ मैनिफेस्ट करते हैं तो वो ज़रूर मैनिफेस्ट हो जाती है। पंचभूत या पंच तत्वों का उल्लेख हर जगह किया जाता है, हमारे धर्म ग्रंथों में, हमारे दर्शन शास्त्र में, सब जगह। और विज्ञान के अनुसार भी हमारा शरीर उन्हीं 5 तत्वों से मिलकर बना है। और इस पूरे ब्रह्मांड में, पूरे universe में जो भी चीज़ें होती हैं वो सब इन्हीं 5 तत्वों से मिलकर बनती हैं। और ये तत्व हैं जल, वायु, पृथ्वी, आकाश और अग्नि। इनमें से कोई एक चीज़ भी ना हो तो इंसान का वजूद ही नहीं रहेगा। तंत्र मंत्र पूजा आदि में भी एक खास तरीके का यंत्र इस्तेमाल किया जाता है जिसके 5 कोने होते हैं। कहने का मतलब यह है कि 5 नंबर की खास फ्रीक्वेंसी होती है और ये अपनी अलग वैल्यू रखती है। इसी कारण तो universe के एलिमेंट्स भी 5 होते हैं, 6 या 4 नहीं। तो इन 5 तत्वों को ध्यान में रखते हुए जब हम ट्रिपल फाइव TECHNIQUE का इस्तेमाल करते हैं, कुछ AFFIRMATION करते हैं, तो वो पूरी होती है। और अब बात कर लें कि आखिर क्या है ये TECHNIQUE, कैसे इस्तेमाल करनी है ये TECHNIQUE। सबसे पहले इसके लिए हमें पेपर, डायरी और पेन की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इस कागज़ या डायरी पर आपको अपनी ख्वाहिश लिखनी है, विश लिखनी है। नंबर 2, अब आपको बहुत गौर से, बहुत ध्यान से ये सोचना है कि आखिर आपकी तमन्ना है क्या, आपकी वो विश है क्या, कोई एक विश जिसकी आपको इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। ध्यान दीजिए, आप जो चाहते हैं वो लिखना है, उसका एंड रिजल्ट लिखना है, आपने प्रोसेस नहीं लिखना और जो आप नहीं चाहते वो नहीं लिखना। और आपको अपनी एफर्मेशंस बनानी कैसे है उसके लिए मैं ऑलरेडी यूट्यूब पर अपने चैनल पर वीडियो बनाकर डाल चुका हूं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मेरे यूट्यूब चैनल SAMBHAV HEALER पर सर्च करेंगे tips for manifestation SAMBHAV HEALER, तो भी आपको ये वीडियो मिल जाएगा।
तो अब जबकि आप ये AFFIRMATION बनाना सीख चुके हैं, अब आपको अपनी उस एक विश को पाँच दिन लगातार पचपन पचपन बार लिखना है, लेकिन केवल एक विश। जी हाँ, केवल एक। उसका कारण ये है कि अगर आप एक से ज़्यादा विश एक साथ लिखेंगे तो आप लिखते लिखते थक जाएंगे, आपकी उंगलियों में दर्द हो सकता है। पचपन बार लिखना है, एक बार नहीं, एक से ज़्यादा बार लिखेंगे तो आप थक जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, बोर हो जाएंगे, बीच में छोड़ना चाहेंगे, और हमें बीच में नहीं छोड़ना है। दूसरा कि अगर आप एक से ज़्यादा विश लिखते हैं तो क्या होगा कि आप universe को जो मैसेज दे रहे हैं ना, उसमें कंफ्यूजन होगा। इसलिए simple, to the point, straight अपना एंड रिजल्ट किसी एक विश का। और हम LAW OF ATTRACTION के अनुसार जानते हैं कि यह हमें प्रेजेंट टेंस में लिखना है और किसी तरीके का कोई नेगेटिव शब्द इसमें इस्तेमाल नहीं करना है, फ्यूचर के लिए नहीं लिखना है। आपने ऐसे नहीं लिखना कि मुझे चाहिए, ये मुझे मिल सकता है, मुझे लगता है कि एक मेरा काम पूरा हो जाएगा, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना है। यानी किसी भी तरीके का नेगेटिव और संदेह भरा कोई विचार, कोई शब्द आपकी AFFIRMATION में नहीं होना चाहिए। और शुरुआत में छोटी-छोटी चीज़ें मैनिफेस्ट करें। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि आप काफ़ी वक्त से कोई मोबाइल या बाइक खरीदने की सोच रहे हैं या कोई और चीज़, तो उसके लिए कैसे लिखेंगे? सिंपल, thank you universe, मैंने अपना नया फ़ोन या बाइक खरीद लिया है। या आप यहाँ बाइक या फ़ोन की जगह अपनी किसी भी और विश का नाम लिख सकते हैं, जो भी आपको चाहिए। और जब आप इस तरह से अपनी इच्छा को लिखते हैं जो काफ़ी वक्त से चली आ रही है, पूरी नहीं हो पा रही है, बार-बार लिखकर आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में ये संदेश भेज देते हैं कि ये काम हो गया है, और आपका सबकॉन्शियस माइंड वो आपको निर्देश देने लगता है कि उस काम को आप कैसे पूरा कर सकेंगे। अपने आप परिस्थितियां वैसी बनेंगी, विचार वैसे होंगे, लोग वैसे मिलेंगे और आप उस काम को कर लेंगे। ओके, और लास्ट में जब आपके पाँच दिन पूरे हो जाएं ये लिखते हुए, उसके बाद आप अपनी AFFIRMATION को, अपनी इच्छा को let go कर दीजिए, यानी उसके बारे में सोचना छोड़ दीजिए। इसके बाद सिर्फ आपको उस काम पर फोकस करना है, उस इच्छा को पूरे करने के लिए जो काम करने की ज़रूरत है उस काम पर फोकस करना है। ओके, अब कुछ ध्यान देने वाली बातें फिर से। इस TECHNIQUE में आपको पाँच दिन तक लगातार लिखना होगा और एक ही सिटिंग में पचपन बार लिखना होगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप दस बार लिख दिया, घूम कर आए, थक गए, बीस बार लिखा, फिर किसी और काम को करने में लग गए, फिर वापस लिख रहे हैं। ना, आपको एक साथ एक सिटिंग में पचपन बार लिखना होगा। लिखना होगा और साथ-साथ उसे बोलकर दोहराएं तो और ज़्यादा अच्छा होगा। कुछ लोगों का सवाल होता है, क्या हम ये टाइप कर सकते हैं या इसे कॉपी पर ही लिखना कंपलसरी है, ज़रूरी है, या मोबाइल पर भी लिख सकते हैं? तो बात यह है कि बात लिखने की है, साइंस लिखने का है, रिपीट करने का। किस पर, कब, कैसे, वो मैटर नहीं करता। जी हाँ, आप टाइप भी कर सकते हैं, मोबाइल पर भी लिख सकते हैं, पर आप देखिए जब आप मोबाइल पर लिखेंगे पचपन बार कोई एक विश, तो आपकी उंगलियां, अंगूठे थक जाएंगे, दुखने लगेंगे।
और कब से याद आया कि ट्रिपल फाइव यानी पाँच नंबर की फ्रिक्वेंसीज की बात चल रही है। तो एक सवाल मन में यह भी आता है, क्या हम सुबह पाँच बजे लिखें या शाम को पाँच बजे लिखें, उससे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट होगा या अच्छा रहेगा या उसी समय लिखना है? फिर से मैं वही बात दोहराऊंगा, जो इसका साइंस है, जो इसका लॉजिक है, वो रिपीट करने का है, दोहराने का है, दोहरा कर आपको यकीन दिलाने का है उस काम पर। समय मैटर नहीं करता। हाँ, ज़रूर आप पाँच बजे लिख सकते हैं, लेकिन आप शुरू कर भी देंगे पाँच बजे तो क्या वो पाँच बजे ख़त्म होगा? जाने कितनी देर में ख़त्म हो, वो आपके हाथ में नहीं है। तो करना आपको यह है कि दिन के किसी भी समय जब आप तरोताज़ा महसूस करें, किसी भी AFFIRMATION को करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप प्रसन्न हो, खुश हों, आपका स्टेट ऑफ माइंड पॉजिटिव हो, उस समय ये TECHNIQUE इस्तेमाल करें। कुछ लोगों का ये सवाल भी होता है कि अगर हमें रिजल्ट ना मिले तो क्या हम इसे दोबारा कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल दोबारा कर सकते हैं। पर मेरा सवाल ये है कि भाई पहले से ही, करने से पहले से ही ये ख्याल अपने मन में लाना ही क्यों? अच्छा, एक बात बताइए कि क्या आप कोई भी काम करते हैं और एक बार नहीं हो पाता तो क्या आप उस काम को करना छोड़ देते हैं? नहीं ना। जब हम चलना सीखते हैं तब क्या होता है? हम चलते हैं, चलने की कोशिश करते हैं, गिरते हैं, फिर संभलते हैं, फिर गिरते हैं, फिर चलने की कोशिश करते हैं, लड़खड़ाते हैं बार-बार, फिर भी चलते रहते हैं और फाइनली पूरी कोशिश के साथ हम उस काम को कर लेते हैं, हम चलना सीख जाते हैं। यही करना है बस आपको। पाँच दिन करने के बाद आपको अपनी उस AFFIRMATION के बारे में, अपनी उस विश के बारे में सोचना छोड़ देना है। आपने अपनी तरफ से अगर सही तरीके से किया तो बात अपने सबकॉन्शियस तक पहुंचा दी, अब काम universe का, उसे करने दीजिए। हाँ, जो भी समय सीमा आपने अपने उस काम के लिए अपने मन में सोची है, अगर तब तक वो काम नहीं होता तो कुछ समय का गैप देकर आप दोबारा उस TECHNIQUE का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई कमी रह जाती है हमारे करने में। दुगने जोश से फिर शुरू कीजिए। तो एक विश पचपन बार पाँच दिन, ओके। एक और सवाल, क्या एक ही विश को अलग-अलग TECHNIQUE से दिन में कई बार कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ख्याल रखते हुए कि हमें दिन रात उस AFFIRMATION के बारे में, उस विश के बारे में नहीं सोचते रहना है। जब हम बार-बार उसके बारे में सोचेंगे तो हमारे मन में लगातार ये ख्याल भी आएगा कि कब होगा, कैसे होगा, मैं ये TECHNIQUE भी कर लूं तो जल्दी हो जाएगा क्या? नहीं, इन सारे विचारों से बचना है। पाँच दिन के बाद इन पेपर्स का क्या करें जिन पर आप लिखेंगे? कुछ भी कर सकते हैं, आप उन्हें जला सकते हैं, आप उन्हें डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, आप उन्हें अलमारी में संभाल के रख सकते हैं, मंदिर में रख सकते हैं। देखिए, फिर कहूँगा कि बात विज्ञान को समझने की है। बात यह है कि आपने अपना काम किया, आपने वो AFFIRMATION बोली और लिखी, अपना काम पूरा कर लिया। अब उसके बाद उन पेपर्स का कोई महत्व नहीं, बात जहां पहुंचानी थी आपने पहुंचा दी, ओके।
कोई और सवाल आपके मन में आए तो जरूर पूछिएगा, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं जरूर आंसर देने की कोशिश करूंगा। और हाँ, इस टेक्निक से अगर आपको कोई भी लाभ मिले तो भी जरूर कमेंट करके बताइएगा। मुझे बहुत खुशी होगी ये पढ़कर, और मुझी को नहीं बाकी सब लोगों को भी खुशी होगी, आपको भी खुशी होगी, लोगों को प्रेरणा मिलेगी। अंत में बस यही कहूंगा कि मिल सके जो आसानी से उसकी ख्वाहिश किसे है, जिद तो उसे पाने की है जो अपने मुकद्दर में नहीं। वीडियो अगर पसंद आई हो, इससे आपकी कुछ जानकारी बढ़ी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और कम से कम अपने तीन साथियों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और आपको अगर मेरे साथ LAW OF ATTRACTION सीखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक के जरिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। बहुत जल्द फिर मिलेंगे एक और थॉटफुल यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक कीप प्रैक्टिसिंग, अभ्यास करते रहें, अच्छा सोचें, अच्छा बोलें, अच्छा करते रहें। नमस्कार।